अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बना रही हूँ Katori chaat. तो Katori chaat के लिए पहले इसकी कटोरी का डो बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा कप आटा और दो टेबलस्पून सूजी ली है, आधी टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, आधी टीस्पून नमक, अजवाइन और ज़ीरा एक चौथाई एक चौथाई चम्मच टीस्पून और चार से पाँच काली मिर्च कुटी हुई, एक टेबलस्पून तेल डालकर इसे इसमें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि इसका टेक्सचर क्रम्बली हो जाए। और जब इसे इस तरह से मुट्ठी में पकड़ें तो ये मुट्ठी का शेप होल्ड कर ले। तो ये बनके तैयार है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका रोटी के आटे से थोड़ा सख्त इसका आटा तैयार करेंगे। और आटा तैयार हो जाने के बाद इसको तेल लगाकर अच्छी तरह से तेल से रैप कर देंगे और तेल लगाकर इसे कवर करके कुछ देर के लिए रख देंगे। और दस से पंद्रह मिनट के बाद इसे अच्छी तरह से फिर गूँथेंगे और गूँथ के इसकी बड़ी बड़ी रोटियां बनाएंगे और इसे फोर्क से प्रिक करेंगे। प्रिक करने के बाद जिस कटोरी के शेप की कटोरी बनानी है तो उसको अच्छी तरह से ग्रीस करना है अंदर बाहर से और उस ग्रीस तेल से ग्रीस कर लेने के बाद ये पूरी इस पर रैप कर देंगे कि अच्छी तरह से इसको कोट कर लिए पूरी इस कटोरी को। और इस तरह से नीचे सरफेस पे इसको दबाएंगे ताकि जो एक्सेस डो है वो अपने आप ही निकल जाएगा। तो ये बनके तैयार है। अब इसे फ्राई करेंगे। मीडियम लो इसका टेम्परेचर है अभी तेल का, तो उस पर डालेंगे और पाँच मिनट बाद इसका टेम्परेचर मीडियम हॉट कर लेंगे और इसे मीडियम हॉट ऑयल में थ्रू आउट फ्राई करेंगे जब तक कि पलटते हुए आगे ऊपर नीचे से पलटते हुए फ्राई करेंगे ताकि अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए। और गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए मैंने बना ली है और ये इसने ये पकते में अपने आप ही छोड़ देगी कटोरी को ये आटा। अब इसमें उबले चने, उबले आलू और स्प्राउट्स डालेंगे मूंग के और कटे टमाटर, कटे बारीक कटे प्याज डालेंगे, हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें बारीक कटी डालेंगे, मीठा दही फटा हुआ डालेंगे और पापड़ी क्रश करके डालेंगे, चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे इस पर और चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, लाल चटनी, ये इमली की खट्टी मीठी चटनी, लहसुन की चटनी और हरी चटनी डाल के इसे टॉप अप करेंगे। इसी के साथ इसमें ऊपर टॉप अप करेंगे इसे बारीक कटी प्याज से, बारीक कटे सेब और अगर अनार है तो अनार से भी इसे टॉप अप कर सकते हैं। तो ये Katori chaat बनकर तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह।
अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। And please do subscribe my channel. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।